हज़ीम लगातार थानों में मीटिंग कर पुलिस के सयोग से बादार में बिकने वाली पॉलीथीन पर रोक लगाएंगे इसके लिए जनेता को जागरूप करने के साथ साथ पॉलीथीन बेट रहे दुकानदारों पर शिकंजा भी कसा जाएगा यहां था कि नगरपालका को कच्रे में फिके जाने वाली पॉलीथीन भी एक जगह एकत्र करने का आदेश दिया गया अब देखना यह कि सरकार की मनशा के मताबक अधिकारी उनके आदेशों का पालन करा पाएंगे या पिर नहीं जहां पर पॉलीथीन अब दैनिक धिन्चर्या में जरूर बन चुके है वह फैकिंग से लेकर खाने पीने तक के सामने सामान को फैट कर ले जाने के लिए भी पॉलीथीन के इस्तेमाल किया जा रहा सासन का आदेश हुआ है कि पूरे शेत्र को पॉलीथीन मुक्त किया रहा है उसी संभन में थाने वाइच हम लोग बैठक कर रहे हैं जो भी हमारे संभानित ब्यापार मंडल को प्रत्वी दिया उनको अम लोग ये बता रहे हैं कि अपने जो भी ब्यापारी साथी है जो सब्सक्राइब करें जो लोग अगर आते हैं खाली याथ आते हैं उनको कहें मोटिवेट करें कि अब थैला लेकर आईए जोला लेकर आईए